पिछले हफ्ते रवीवार को जब मैं आपके सामने आया था मैंने कहा था कि अभी हम लोगों ने तै कि आए कि लॉकडाउन ऐस इस जारी रहेगा कोई रियायत नहीं दी जाएगी और 27 तारीख को हम लोग इस पे दुबारा निरने लेंगे कि लॉकडाउन को जारी इसमें कु रात को केंदर सरकार ने कुछ तरह की दुकाने खोलने का निरने लिया है उस केंदर सरकार के आदेश को हम दिली में भी लागू कर रहे हैं ये आदेश क्या है ये मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ जो Essential Services की दुकाने थी दवाई की दुकान, किराने की दुकान, खा बूट्स के दुकान, दूद की, services, वो जो essential services हैं, वो तो जारी रहेंगे, उसको कोई छेड नेरा, वो as it is जारी रहेंगी, वो खçi जारी रहेंगी, वो supply होती रहेंगी。 इसके अलावा, कोई market निंखोले जाएंगे, कोई dda market निंखुलेगा, कोई ये market वो market, कोई market निखुले हैंगे लेकिन छो резidential eriaz में ₹ है एक के दुक की दुकाने होती हैं स्क्राइड लोन कोई दुकान हैं नेबर हुड की कोई दुकान है एक की दुक की इसैस्ट दुकाने है उनको खोलने की इज्जाजत कैंदर सरकार ने दीएं है उन ₹ कि दुक की कोई जो नेबर हुड में है, स्टैंड लोन है, रेजडेंशल एरियाज में है, उन दुकानों को जो केंदर सरकार ने इजाज़त दिये, वो दुकाने दिल्ली में भी खोली जाएंगी, मैं फिर से बता दू, कोई मार्केट नहीं खुलेंगे, कोई मार्केट कॉम्पलेक्स न नहीं खुलेंगे, लेकिन कंटेन्मेंट एरिया में वो भी नहीं खुलेगी, जो एक की दुक की दुकाने में बात कर रहा हूँ, कंटेन्मेंट एरिया वो एरिया है, जहां पे हम लोगों ने सक्ति की हुई है, सील किया हूँ उन एरियाज को, जहां पे करोना के ज़्याद कुछ खोलने की हम इजाजत अगले एक हफते तक तीन महीं तक और नहीं दे रहे, तीन महीं तक यथावत इसी तरह से जो restrictions हैं वो जारी रहेंगी, यह हमारे लिए बहुत कठिनाई का समय है, बड़ी कठिनाई से पिछले एक हफते में आप सब लोगों ने मेहनत करके करोना को पे काबू पाया है, हमें इसे जारी रखना है, किसी भी तरह से इसको अगे और बढ़ने नहीं देना, तीन महीं तक पूरे देश में प्रधान मंतरी जी ने लॉकडाउन का एलान किया है, तीन महीं के बाद केंदर सरकार इस पे क्या निरने लेती है, उस पे निर्भर कि हम दिल्ली के अंदर आगे इसको कैसे ले जाते हैं, कि इंदर सरकार के निरने के बाद हम लोग आगे के अपनी दिशा तै करेंगे, एक अच्छी ख़बर है, कल मैंने बताया था आप लोगों को प्लाजमा से अच्छे नतीजे आ रहे हैं, प्लाजमा के जो अभी तक ट् काफी उनकी नाजुक हालत थी, और डॉक्टरों के हिसाब से वो सिंक करते जा रहे थे, उनको प्लाजमा दिया गया और उनकी तब्यत में काफी अच्छा सुधार हुआ है, आज सुबह तक, काफी सुधार हुआ है उनकी तब्यत में, मैं डीटेल्स में नहीं जाँगा, ड हमारा उत्सा बड़ा है इस प्लाजमा थेरेपी को लेके कि इतने सीरियस मरीज भी ठीक हो सकते हैं इन से, मैं उमीद करता हूँ कि वो पूरी तरह से स्वस्थ होके अपने घर जाएंगे, अभी तो आइस यू महीं है, और मैं एक एक हमारी कोशिश है कि कोई भी मरीज प्ल सालों के डॉक्टर्स, नर्सेज पूरी कोशिश करते हैं उन लोगों को बचाने की, एक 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 जान बचाने की पूरी कोशिश करते हैं, हमारी कोशिश है कि किसी भी व्यक्ति की मौत नी होनी चाहिए, एक एक व्यक्ति से मैं परस्नली उसकी खबर रख रहा हूँ, एक एक प्रुटसाहन देते हैं कि आप डोनेट कीजिए, मुझे बहुत खुशी है कि सब लोग आगे आके दूसरों की जान बचाना चाते हैं, हर धर्म के लोग, चाहे वो किसी भी धर्म के हो, किसी भी जातके हो, सब लोगों के मन में एक जजबा है कि मेरी जान बची, अब मैं किस तरह से दूसरों की जान बचा सकता हूँ, मेरे मन में एक विचार आ रहा था, मैं सोच रहा था, कि कल को, अब जब मैं पिछले कुछ दिनों से लोगों को ब्लड डोनेट करने के लिए, प्लाजमा डोनेट करने के लिए, इतना हम लोग उनको प्रुत्साहित कर रहे हैं, त हो सकता है उसको मसल्मान का प्लाजमा उसकी जान बचाए, मान लीजे कोई पेशेंट मुसल्मान है, बहुत सीरियस है, हो सकता है किसी हिंदू का प्लाजमा, हिंदू के शरीर का प्लाजमा उसकी जान बचाए, भगवान ने जब धर्ती बनाई थी, तो उसने तो इंसान बन ने उसी किसम का प्लाजमा है भगमान ने तो हमारे बीच में कोई दिवार पैदा नहीं की भगमान ने तो किसी किसम के ये धर्म वो धर्म हमारे बीच में किसी किसम की खाई पैदा नहीं की ये तो सब हमी लोगों नहीं की हुई है करोना होता है तो सब को होता है ना करोना तो हिंदू को भी होता है, करोना तो मुसल्मान को भी होता है और आपके शरीर का प्लाजमा जब बचाता है तो वो हिंदू का प्लाजमा भी दूसरे को बचाता है मुसल्मान का प्लाजमा भी बचाता है हिंदू का प्लाजमा मुसल्मान को भी बचाता है तो फिर ये दिवारे हम लोगों ने आपस में क्यूं पैदा की हुई हैं कम से कम ये करोना की बिमारी से हम ये सीख तो ले सकते हैं अगर हमारे देश के सब लोग हिंदो, मसल्मान, सिख, हिसाई, जैन, बौध हम सब मिलके एक साथ काम करेंगे, प्यार और महबबत से काम करेंगे तो ये देश को कोई नहीं हरा सकता है, इस देश को, इस देश के सामने पूरी दुनिया को जुकना पड़ेगा हमारे देश इतना अच्छा है, और अगर हम बट गए, आपस में लड़ते रहे, तो फिर कोई उमीद नहीं बचती है, तो मुझे लगता है, इस से हमें ये सबक लेना चाहिए, अगर आपके मन में कभी भी किसी कोई दुलभावना आती है, किसी दूसरे धरम के व्यक्ति के प्रती, तो ये सोच लेना कि हो सकता है, उसका प्लाजमा कल को आपके काम आए और आपके जिन्दगी बचाए, थैंक यू झाल झाल झाल